Singer Mohammad Rafi तो अमिताभ बच्चन के दीवाने थे, जानिए। फिल्म दीवार में अमिताभ बच्चन का अभिनय देखकर मोहम्मद रफ़ी उनके फैन बन गए थे। पहली बार बिग बी के लिए गाने के बाद जब मोहम्मद रफ़ी घर लौटे तो बिल्कुल बच्चों की तरह उत्साह से लबरेज होकर उन्होंने सबको बिग बी के लिए गाने की पूरी घटना सुनाई। यदा कदा ही फिल्में देखने वाले रफ़ी को फिल्म शोले काफ़ी पसंद थी और उन्होंने इसे एक बार नहीं तीन बार देखा था, लेकिन रफ़ी ने कभी भी कोई फिल्म पूरी नहीं देखी। जब भी फिल्म देखने जाते तो फिल्म शुरू होने के कुछ समय बाद थिएटर में घुसते थे और पूरी होने के थोड़ी देर पहले ही बाहर निकल आते थे। साल 1980 में प्रदर्शित फिल्म नसीब में मोहम्मद रफ़ी को अमिताभ बच्चन के लिए युगल गीत चल चल मेरे भाई गाने का अवसर मिला। अमिताभ बच्चन के लिए इस गीत को गाने के बाद मोहम्मद रफ़ी बेहद खुश थे। जब मोहम्मद रफ़ी अपने घर पहुंचे तो उन्होंने अपने परिवार के लोगों को अपने पसंदीदा अभिनेता अमिताभ बच्चन के लिए गाने की बात को खुश होकर बताया और बहुत पसंद थे। अमिताभ बच्चन के अलावा मोहम्मद रफ़ी को शम्मी कपूर और धर्मेंद्र की फिल्में भी बहुत पसंद आती थी। मोहम्मद रफ़ी को अमिताभ बच्चन धर्मेंद्र की फिल्म शोले बहुत पसंद थी और उन्होंने इसे तीन बार भी देखा था।